नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel chiniya classes पर। तो आज अपने बात करेंगे rajasthan apro परीक्षा 2022 से संबंधित सहायक जनसंपर्क अधिकारी परीक्षा से जुड़े जरूरी दिशा निर्देश, जैसे कि ड्रेस कोड आपका क्या रहेगा, आपको कौन कौन सी आईडी साथ में लेके जानी है, एग्जाम को एग्जाम सेंटर पे आपको कितने समय पहले पहुंचना है, तो सब जानकारी पे अपनी चर्चा करने वाले हैं। इसके अलावा आप कब से admit card download कर सकते हो और किस प्रकार से admit card download करना है, संपूर्ण जानकारी पे अपनी डिटेल रूप से चर्चा यहाँ करने वाले हैं। तो वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहें ताकि संपूर्ण जानकारी आपको अच्छे से क्लियर हो सके और एग्जाम के दौरान आपको किसी भी समस्या का सामना न करना पड़े। वीडियो को लाइक कर दें, अधिक से अधिक शेयर कर दें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी अवश्य दबा दें और हमसे जुड़े रहें ताकि आपको इसी प्रकार की उपयोगी और नवीनतम जानकारी हमारे चैनल के माध्यम से समय समय पर उपलब्ध होती रहे। सबसे पहले अपनी परीक्षा कार्यक्रम के बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि परीक्षा यानी कि सहायक जनसंपर्क अधिकारी सीधी भर्ती परीक्षा 2021 आपकी 24 अप्रैल 2022 यानी कि 24 तारीख को एग्जाम है वो आयोजित किया जाएगा। एग्जाम का जो समय रहेगा वो 2 घंटे का रहेगा, यानी कि 10 बजे से लेकर के और दोपहर 12 बजे तक आपकी परीक्षा का आयोजन है वो किया जाएगा। फिर देखिए पॉइंट नंबर 2 में दे रखा है प्रवेश पत्र से संबंधित। प्रवेश पत्र है यानी कि आपका जो ई admit card है वो आपको 18/4/2022 यानी कि 18 तारीख से आप राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पर जाकर के वो download कर सकते हो। download करने की प्रोसेस आपको राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ऑफिशियल साइट पे जाना है। साइट को ओपन करने के बाद कैंडिडेट कॉर्नर को ओपन करना है और वहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा admit card का, उस पर आप क्लिक करोगे तो वहाँ पे APRO admit card download करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप इसको download खुद से ही मोबाइल से कर सकते हो। तो ये होगी admit card से संबंधित पूरी जानकारी। फिर अपने बात करें तो इसमें एग्ज़ाम सेंटर पे आपको कितने बजे या कितना समय पहले पहुंचना है इस पे चर्चा कर लेते हैं। तो इसमें पॉइंट नंबर 5 में आप देख सकते हो कहा गया है परीक्षा केंद्र पर निर्धारित समय से, यानी कि जो एग्ज़ाम का समय है, एग्ज़ाम का समय रहेगा 10 बजे से लेकर के 12 बजे तक, यानी कि आपको 10 बजे से डेढ़ घंटा पहले यानी कि 8:30 बजे आपको एग्ज़ाम सेंटर पे पहुंच जाना है, क्योंकि बाद में वहाँ पे बहुत सारी चेकिंग होती है तो चेकिंग में आपका एक घंटा लग जाता है और आधा घंटा एग्ज़ाम सेंटर में पहले आपको एंट्री दी जाती है ताकि वहाँ पे आपको O M R sheet fill करने में भी टाइम लगता है। तो आपको 8:30 बजे एग्ज़ाम सेंटर पे किसी भी कंडीशन में पहुँच जाना है। उस पॉइंट नंबर 6 में दे रखा है कि कोरोना की जितनी भी ज़रूरी गाइडलाइन है उन सबको आपको पालन करना पड़ेगा। मास्क लगा के जाना है, डिस्टेंस मेंटेन, यानी कि जितनी भी उपयोगी जानकारियाँ हैं कोरोना से संबंधित आपको सब जानकारी पता है तो उन सब का अवश्य रूप से पालन करें। फिर देखिए पॉइंट नंबर 9 में कहा गया परीक्षा केंद्र पर अपना प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र यानी कि जो admit card आप निकालोगे वो आपको लेके जाना है। इसके अलावा एक आ, मूल फोटोयुक्त पहचान पत्र यानी कि आपकी एक मूल आईडी होनी चाहिए, उसकी फोटो कॉपी नहीं होनी चाहिए। ये मूल आईडी आपको साथ में लेके जानी है। देखिए स्पष्ट रूप से कहा गया एक प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र यानी कि admit card, एक मूल फोटोयुक्त पहचान पत्र यथा यानी कि आपकी मूल आईडी कोई भी हो सकती है जो इसमें दे रखी है, जैसे मतदाता पहचान पत्र हो सकता है वो ले जाके ले जा सकते हो, आधार कार्ड लेके जा सकते हो, पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस, इनमें से कोई भी एक आईडी है जिस पे आपका फोटो लगा होना हुआ होना चाहिए, उसको आप अवश्य रूप से साथ में लेके जावें। इसके अलावा उपस्थिति पत्रक पर चस्पा करने हेतु यानी कि जो आपका admit card है उस पर चिपकाने हेतु ढाई इंटू ढाई सेंटीमीटर का आप एक नवीनतम रंगीन फोटो साथ में लेके जावें। इसके अलावा आगे कहा गया नीले रंग की स्याही का एक पारदर्शी बॉल पेन साथ लेकर अवश्य रूप से आवे, यानी कि एक आपका admit card हो जाएगा, इसके अलावा एक मूल आईडी हो जाएगी। आईडी के रूप में आप आधार कार्ड लेके जा सकते हो, पहचान पत्र लेके जा सकते हो, पासपोर्ट लेके जा सकते हो या ड्राइविंग लाइसेंस, इनमें से कोई भी एक लेके जा सकते हो। इसके अलावा ढाई इंटू ढाई सेंटीमीटर का एक फ़ोटो admit card पे चिपकाने के लिए आपको लेके जाना पड़ेगा। इसके अलावा नीले रंग का एक पारदर्शी पेन होना चाहिए जिसके आर पार देखा जा सकता है उस प्रकार का, यानी कि कोई भी स्टिकर नहीं लगाना चाहिए, इस प्रकार का एक पेन आपको साथ में लेके जाना पड़ेगा। देखा परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए परीक्षार्थी निर्धारित ड्रेस कोड में आना अनिवार्य है, यानी कि जो ड्रेस कोड यहाँ पे बता रखा है आपको उसी के अंतर्गत जाना पड़ेगा तथा कोरोना गाइडलाइन के दृष्टिगत परीक्षा के अंदर पर परीक्षार्थी का मास्क लगाना लगाकर आना अनिवार्य है। ड्रेस कोड एवं अन्य जानकारियों की बात करें तो पॉइंट नंबर वन में देखा पुरुष, यदि आप पुरुष कैंडिडेट हो तो अभ्यर्थी आदि आस्तीन की शर्ट या टी शर्ट यानी कि हाफ बाजू की शर्ट पहन के जावें या टी शर्ट, इसके अलावा पैंट और हवाई चप्पल या स्लीपर पहन के आपको जाना होगा। इसके अलावा पॉइंट नंबर टू में कहा गया महिला अभ्यर्थी सलवार सूट या साड़ी आदि आस्तीन का कुर्ता, ब्लाउज, हवाई चप्पल, स्लीपर पहनकर एवं बालों में साधारण रबड़ बैंड लगाकर आएंगी। पॉइंट नंबर थ्री में कहा गया परीक्षार्थियों को पूरी आस्तीन का कुर्ता, शर्ट, ब्लाउज आदि पहनकर एवं अपनी वेशभूषा में बड़ा बटन, किसी प्रकार के ब्रोज यानी कि जड़ाऊ पिन या बेज या फूल आदि लगाकर आने की अनुमति नहीं होगी। तो इस बात का आप अवश्य रूप से ध्यान रखें। स्पष्ट रूप से ये बातें ड्रेस कोड से संबंधित कही गई है। आपको हाफ बाजू की शर्ट, टी शर्ट, पैंट, हवाई चप्पल पहन के जानी है। इसके अलावा आप महिला कैंडिडेट हो तो सलवार सूट, साड़ी आदि आस्तीन का कुर्ता, ब्लाउज, हवाई चप्पल, स्लीपर आदि आपको पहन के और बालों में साधारण रबड़ बैंड लगाकर आपको जाना पड़ेगा। पॉइंट नंबर चार में कहा गया परीक्षार्थी लाख या कांच की पतली चूड़ियों के अलावा किसी भी प्रकार के जेवरात या अन्य प्रकार की चूड़ियां, कान की बाली, अंगूठी, ब्रासलेट आदि पहनकर न आए। परीक्षार्थी परीक्षा केंद्र में किसी प्रकार की घड़ी, सैंडल, मोजे धूप का चश्मा, बेल्ट, हैंडबैग, हेयर पिन, गंडा तावीज़, cap, hat, scarf, stole stole, shawl, muffler परीक्षा में पहनकर न आवें। तो ये ड्रेस कोड से संबंधित महत्वपूर्ण बातें बताई गई है। जो ड्रेस कोड आपको बता रखा है आप निर्धारित ड्रेस कोड में ही जाएं, क्योंकि बाद में आप कुछ भी अगर अनावश्यक सामग्री पहन के जा रहे हो तो वहाँ पे आपको उतरवा दी जाएगा। तो उससे पहले ही है आपको वीडियो में हम पूरी जानकारी दे रहे हैं, आप ड्रेस कोड को अच्छे से क्लियर कर ले और उसी के अकॉर्डिंग आप साधारण वेशभूषा में जाएं, ताकि एग्ज़ाम में आपको बाद में आ, कोई भी चीज़ न उतारनी पड़े या किसी भी समस्या का सामना न करना पड़े। पूरा ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम ग्रुप chiniya classes का लिंक मिल जाएगा, आप लिंक से ज्वाइन कर लें या फिर टेलीग्राम पर जाइए, सर्च कीजिए chiniya classes, ज्वाइन कर लें, वहाँ पे आपको पूरा पीडीएफ मिल जाएगा। तो आप एक बार फिर से इसको अच्छे से क्लियर कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ हमारे द्वारा दी गई संपूर्ण जानकारियाँ आपको अच्छे से क्लियर हुई होगी। इसके अलावा कोई भी आपका क्वेश्चन बचता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो, आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमसे जुड़े रहें ताकि आपको इसी प्रकार की उपयोगी जानकारियाँ मिलती रहे। तो मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक धन्यवाद।